हेलो गाइज, मैं anil kumar स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल anil kumar lecture में। फ्रेंड्स, आज हम अनन्तस्पर्शिया नामक चैप्टर को कंटिन्यू करते हुए लेक्चर नंबर टू ला रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बताएंगे अनन्तस्पर्शिया ज्ञात करने की सेकेंड मेथड तथा सेकेंड मेथड के साथ साथ हम आपको ये भी बता देंगे कि अनन्तस्पर्शिया का अस्तित्व कब होता है तथा कब नहीं होता। ये सेकंड मेथड है और इसी मेथड का प्रयोग करके आप किसी भी वक्र की अनन्तस्पर्शिया भी ज्ञात कर सकते हैं। और अनन्तस्पर्शिया ज्ञात करने के साथ साथ हम इस मेथड में ये भी बता देंगे कि अनन्तस्पर्शिया का अस्तित्व कब होता है और कब नहीं होता। तो देखिएगा गाइज, सबसे पहले हम बताते हैं कि अनन्तस्पर्शिया का अस्तित्व कब होगा तथा कब नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए, यदि हम कोई वक्र दिया जाए, यदि कोई भी वक्र दिया जाए, ठीक है फ्रेंड्स, तो उस वक्र में y की जगह एम एक्स प्लस सी रख दें और जो m का प्राप्त हो, क्या हो फ्रेंड्स, जो m का मान प्राप्त हो, m की वैल्यू उस c के, c की जगह पर रखने पर यदि जो c की वैल्यू है प्लस इन्फिनेटिव या माइनस इन्फिनेटिव प्राप्त हो जाती है तो अपने को पता चल जाएगा <clears throat> कि जो अपना वह वक्र है उसमें कोई भी अनन्तस्पर्शिया नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे चेक करेंगे कि अनन्तस्पर्शिया का अस्तित्व है या नहीं। अभी हम एक क्वेश्चन लेते हैं और उसमें दिखाते हैं सेकंड मेथड तथा उसी में अपन चेक करेंगे कि अनन्तस्पर्शिया ज्ञात करने की सेकंड मेथड क्या है। तो देखिए गाइज, पहला वक्र दिया गया है अपने को, ये देखिए यहाँ पर दिया गया y square is equal to four A x की अनन्तस्पर्शिया होती है या नहीं, अपने को चेक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इसे अपन चेक करते हैं। सबसे पहले अपन इस क्वेश्चन को हटा देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए हमने इस क्वेश्चन को हटा दिया। क्वेश्चन दिया गया था y square equal to four A x की अनन्तस्पर्शिया ज्ञात कीजिए। क्या करना है, अनन्तस्पर्शिया ज्ञात कीजिए और ये भी बताना है कि इसकी अनन्तस्पर्शिया का अस्तित्व है या नहीं। तो चलिए, हमने जैसा कि बताया कि y equal to m x plus c रखना है, यही है अपना सेकंड मेथड। ठीक है, तो रख देते y की जगह m x plus c, y की जगह और स्क्वायर और यहाँ पर फोर ए एक्स। ठीक है, यहाँ पर देखिए इसका होल स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा m का स्क्वायर, क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, m का स्क्वायर x का स्क्वायर प्लस Two m x c plus c का whole square equal to four a x. ठीक है फ्रेंड्स, समझिएगा ये है अपनी जो है अनन्तस्पर्शिया ज्ञात करने की सेकंड मेथड है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखते हैं इन्हें एक क्रम में व्यवस्थित करते हैं। ठीक है, m square x square, m square x square plus two m x c, इसे इस साइड ले आते हैं, फोर ए एक्स और इस सी स्क्वायर को उस साइड ले जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या करते हैं कि जो भी इस जो वक्र है, इस वक्र में जो भी x की उच्चतम घात है, कम से कम दो उच्चतम घातों को शून्य के इक्वल टू रखना है। ठीक है, अभी एक काम और कर लेते हैं, इनमें से कॉमन कुछ चीज़ें ले लेते हैं, एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर, इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन आएगा फ्रेंड्स, एक्स, तो यहाँ से बचेगा two m c minus four a equal to minus c square. तो गाइस देखिए फाइनली अपने को इतना चीज़ प्राप्त हो चुका है। इसे आप फटाफट से नोट कीजिएगा, हम नेक्स्ट पेज में इसे लिखते हैं। तो देखिए गाइस लिखते हैं एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर तथा क्या आया हुआ था m square x square plus x two m c minus four a equal to minus c square. अब क्या करना है, एक्स की जो उच्चतम घात है उसे शून्य के इक्वल टू रखना है। तो देखिए इसे शून्य के इक्वल टू रखिए और इस कम से कम दो उच्चतम घातों को रखना है, तो इसे भी रखते हैं two m c minus four a equal to zero. I hope आपको इतना चीज़ समझ में आया होगा। देखिए सबसे पहले इसे हल कर लेते हैं। तो इसे हल करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, एम एक्स स्क्वायर इसके बटे में जाएगा तो शून्य ही आ जाएगा, m square equal to zero, तो यहाँ पर एम इक्वल टू जीरो प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, अब एम की वैल्यू इसमें रख देते हैं तो अपने को सी की वैल्यू प्राप्त होगी। तो देखिए एम और सी की वैल्यू ही प्राप्त करना अनन्तस्पर्शिया प्राप्त करने का एक मेथड है। ठीक है फ्रेंड, तो देखिए यहाँ पर टू कॉमन आ जाएगा इनमें सब में, यहाँ पर लिखेंगे m c minus two a equal to zero, two उस साइड जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, मतलब जीरो हो जाएगा। और यहाँ पर एम की वैल्यू रखते हैं तो एम की value zero into c minus two a equal to zero हो जाएगा। इतना समझ आया फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पर सिर्फ बचा माइनस टू ए equal to zero और यहाँ से माइनस ए की वैल्यू जीरो प्राप्त हो जाएगी, जबकि जो ए की वैल्यू है वह does not equal to zero आना चाहिए वक्र में, ठीक है। इस परवलय में does not equal to zero आना चाहिए। और यहाँ पर देखिए सी की कोई वैल्यू ही प्राप्त नहीं हुई, ठीक है, मतलब सी की वैल्यू प्लस इन्फिनिटी से माइनस इन्फिनिटी के बीच ही होगी। तो हमने बताया था कि यदि सी की वैल्यू प्लस इन्फिनिटी से माइनस इन्फिनिटी के बीच में प्राप्त हो तो वह जो वक्र होगा उसमें कोई अनन्तस्पर्शिया। फाइनली गाइस अपने को इतना चीज़ प्राप्त हो चुका है, मतलब ए की वैल्यू यहाँ पर प्राप्त हो चुकी है जीरो, जबकि ए की value does not equal to zero आना चाहिए, ठीक है। तो सी की वैल्यू यहाँ पर प्राप्त ही नहीं हुई, मतलब सी की वैल्यू कहीं ना कहीं प्लस इन्फिनिटी से माइनस इन्फिनिटी के बीच होगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो यदि जब भी सी की वैल्यू प्लस इन्फिनिटी से माइनस इन्फिनिटी के बीच आ जाए, मतलब उस वक्र में ये जो वक्र है y square equal to four a x का अस्तित्व ही नहीं है। क्या नहीं फ्रेंड्स, अस्तित्व ही नहीं है। तो आई होप गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे इस प्रकार की हेल्पफुल वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you guys.